Welcome to Gk world. देखिए ये आपका नेक्स्ट Mock test है और इसमें आपको ज्योग्राफी के एक से लेकर सौ तक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे। और कल बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर ज्योग्राफी तो मतलब ग्रुप डी में आएगी ही नहीं। अरे ऐसा किसने बोल दिया आपसे, ज्योग्राफी तो कंफर्म आएगी आपका। देखिए करंट अफेयर और साइंस जो है आपका स्पेशल टॉपिक उन्होंने दिया ज़रूर है, पर ये जो आपका जनरल वाला जो है, जनरल जिसमें पूरा सामान्य ज्ञान है, वहाँ पर आपको ज्योग्राफी ज़रूर मिलेगी, ठीक है। और ये समझ लीजिए हर एग्जाम में ज्योग्राफी के चार से पाँच, छः से सात क्वेश्चन तो श्योरिटी मिलते हैं। तो आप बिल्कुल भी इस मत ये मत सोचिए कि ज्योग्राफी नहीं आएगी आपके एग्जाम में, ठीक है। तो ये समझ के चलिए ज्योग्राफी ज़रूर आएगी और आपको बहुत अच्छे से पढ़कर भी चलना है। तो आज इसमें क्या है, ज्योग्राफी के बहुत अच्छे क्वेश्चन हैं, तो चलिए इस Mock test को देते हैं और सब लोग कमेंट करते रहिएगा जिनको जिनको आंसर आ रहे होंगे, ठीक है। और जिनको नहीं आ रहे वो भी कमेंट करते रहिए, ठीक है। गलत सही होता रहता है, पर आप अपने आप को चेक जरूर करिए। एग्जाम टाइम धीरे धीरे क्या हो रहा है, करीब आ रहा है, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि पृथ्वी के अतिरिक्त किस ग्रह पर वायुमंडल संभव है, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन क्या है कि, कि पृथ्वी के अतिरिक्त किस ग्रह पर वायुमंडल संभव है। तो याद रखिएगा कि पृथ्वी के अतिरिक्त जो है मंगल ग्रह पे जो है वायुमंडल क्या है, संभव है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है। ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए ज्योग्राफी का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका होगा सौर मंडल, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन हर बार Railway में बनते ही बनते हैं, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा बहुत अच्छे से पढ़िएगा। तो सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है, और सौर मंडल का मेरे प्लेलिस्ट में आप जाके चेक करेंगे तो वहाँ पर एक स्पेशली वीडियो पड़ा हुआ है। चलिए मैं आज उसका डिस्क्रिप्शन इसके इस वीडियो के नीचे लिंक में दे दे रहा हूँ, तो आप सौर मंडल पढ़ लीजिए, ठीक है, क्योंकि बहुत अच्छे से पूछा जाता है सौर मंडल, आपका कुछ ना कुछ क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, ठीक है। तो क्या क्वेश्चन है कि सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है। तो याद रखिएगा कि ये जो है आपका गैनीमेड, ये है सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह, ठीक है, उपग्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कौन सा ग्रह सर्वाधिक रूप से गैसों से घिरा हुआ है, ठीक है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन ये भी है कि कौन सा ग्रह जो है सर्वाधिक रूप से क्या है, गैसों से घिरा हुआ है। तो याद रखिएगा यूरेनस जो है ये सर्वाधिक क्या है, गैसों से घिरा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि दो देशांतरों रेखाओं के बीच की दूरी निम्नलिखित में किस नाम से जानी जाती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। दो देशांतराओं के जो रेखाएं हैं उनके बीच की जो दूरी है वो किस नाम से जानी जाती है, ये बोला जा रहा है। जल्दी इसका आंसर कमेंट करिए। तो याद रखिएगा इसे बोलते हैं गोरे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि दक्षिणी ध्रुव का अक्षांश क्या है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है, याद रखिएगा। दक्षिणी ध्रुव का अक्षांश क्या है बताइए। तो याद रखिएगा दक्षिणी ध्रुव का जो अक्षांश है ये आपका है नब्बे डिग्री, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहलाती है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा क्या कहलाती है।
याद रखिएगा 180 डिग्री देशांतर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत का जो प्रमाणित समय लिया गया है, ये बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है और बहुत ईजी भी लगभग लोगों को आता होगा। भारत का प्रमाणित समय लिया गया है तो याद रखिएगा ये लिया गया है इलाहाबाद से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि ग्रीनविच किस देश में है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन, ग्रीनविच किस देश में है? तो याद रखिएगा ये है आपका यूनाइटेड किंगडम में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि एक देशांतर को पार करने में दो स्थानों के स्थानीय समय के बीच अंतर आता है, क्या अंतर होता है बताइए। एक देशांतर को पार करने में दो स्थानों के स्थानीय समय के बीच के अंतर क्या होता है बताइए। तो याद रखिएगा चार मिनट का अंतर होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि निम्नलिखित में कौन सी घटना धरातल पर नहीं होती? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सी घटना जो है धरातल पर नहीं होती? तो याद रखिएगा ये जो आपका, ये आपका होगा सुनामी। क्या होगा? सुनामी जो है ये आपका जो धरातल पे घटना ये नहीं होती क्योंकि ये आपकी समुद्र में होती है, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। बा-, बाकी ज्वालामुखी, अपक्षय और अपरदन ये तीनों ही क्या है आपके धरातल पर होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत में सबसे पुरानी पर्वतमाला कौन सी है? बहुत बार ये पूछ-, क्वेश्चन पूछा गया है, समझ लीजिए। भारत में सबसे पुरानी पर्वतमाला है तो याद रखिएगा भारत की सबसे पुरानी जो पर्वतमाला है ये आपकी है अरावली, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कौन सी पर्वत श्रृंखला विश्व में सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला में से एक है? यानी विश्व की सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो ये है आपकी एडिस, ठीक है, याद रखिएगा नाम अच्छा है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस है। देखिए जैसा कि आप समझ रहे हैं कि, अ, एग्ज़ाम जो है आपका बहुत जल्दी है और ऐसे ही क्वेश्चन जो आपके पूछे जाते हैं, ठीक है, तो आप बहुत अच्छे से पढ़कर चलिए, ये समझ लीजिए, ठीक है। तो क्या है, वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस है, तो याद रखिएगा ये आपकी है नाइट्रोजन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि ओजोन की परत पृथ्वी की कितने, करीब कितनी ऊंचाई पर पाई जाती है? यानी जो ओजोन की परत है वो किस ऊंचाई पर स्टार्ट हो जाती है मिलना, बताइए। तो उसका करेक्ट आंसर आपका है 20 किलोमीटर पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि वायुमंडल में धूल के कण किस मंडल में उपस्थित होते हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है कि वायुमंडल में धूल के कण किस मंडल में उपस्थित होते हैं? तो यार क्या ये स्थित होता है क्षोभ मंडल में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि रेगिस्तान में बादल क्यों नहीं बरसते? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन कि रेगिस्तान में बादल क्यों नहीं बरसते? तो याद रखिएगा कम आर्द्रता के कारण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि विश्व की सर्वाधिक गहरी झील कौन सी है? ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है, तो याद रखिएगा ये आपकी है बैकाल झील। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि एंजल जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि एंजल जलप्रपात किस नदी पर स्थित है?
तो याद रखिएगा ये स्थित है आपका कैरोनी नदी पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि स्वेज नहर के बनने से किन दो स्थानों का समुद्री मार्ग छोटा हो गया? ये आपका पूछा गया क्वेश्चन है, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है, कि स्वेज नहर के बनने से किन दो स्थानों का समुद्री मार्ग जो है वो छोटा हो गया है। तो इसका आंसर होगा आपका लंदन से चेन्नई तक का, ठीक है। ये अच्छा क्वेश्चन याद रखिएगा, ये पूछा भी गया है आपके Rrb में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपकी पनामा नहर का निर्माण किस वर्ष किया गया था? पनामा नहर का निर्माण किस वर्ष किया गया था? तो ये देखिए ये किया गया था 1914 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि किस महाद्वीप को नई दुनिया के नाम से जाना जाता है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है कि किस महाद्वीप को क्या किस नाम से जाना जाता है? नई दुनिया के नाम से जाना जाता है। तो याद रखिएगा कि उत्तरी अमेरिका को क्या जाना जाता है? नई दुनिया के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि यूरोप किस पर्वत श्रृंखला का हिस्सा है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन, या तो ये भी पूछ सकते हैं कि यूरोप किस पर्वत, यूरोप में कौन सा पर्वत पड़ता है, या ये भी पूछ सकते हैं कि यूरोप किस पर्वत श्रृंखला का हिस्सा है, तो आपको आंसर इसका बताना है। तो याद रखिएगा कि यूरोप जो है ये है आपका अल्पस का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में किसे अंध महाद्वीप कहा जाता है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन, निम्नलिखित में किसे अंध महाद्वीप कहा जाता है? तो याद रखिएगा कि अंध महाद्वीप कहा जाता है अफ्रीका को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि किस द्वीप पर जैव विविधता के प्रखर स्थल स्थित हैं? ठीक है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, किस द्वीप पर जैव विविधता के प्रखर स्थल स्थित हैं? तो याद रखिएगा ये है मेडागास्कर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि हिंद महासागर में सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? ये बताइए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये कि हिंद महासागर में सबसे बड़ा जो द्वीप है वो कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? ये बोर्नियो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि भारत का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि भारत का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो याद रखिएगा कि भारत का सबसे बड़ा जो द्वीप है, बताइए इसका आंसर आपको आता है तो कमेंट करिए। तो याद रखिएगा कि भारत का सबसे बड़ा जो द्वीप है ये आपका मध्य अंडमान, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि भारत एवं श्रीलंका के मध्य विवाद किस द्वीप को लेकर है? काफ़ी बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन कि भारत एवं श्रीलंका के मध्य विवाद किस द्वीप को लेकर है? तो याद रखिएगा ये कच्चा तीवू द्वीप जो है इसे भारत और श्रीलंका के बीच इसमें विवाद है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि गोबी मरुस्थल किस देश में स्थित है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है कि गोबी मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो याद रखिएगा ये स्थित है आपका मंगोलिया में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि सबसे छोटा महासागर कौन सा है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन कि सबसे छोटा जो है आपका महासागर कौन सा है? तो याद रखिएगा अंटार्कटिक जो महासागर है सबसे छोटा महासागर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि जल संधि द्वारा एशिया और उत्तरी अमेरिका महाद्वीप अलग होते हैं, यानी किस जल संधि द्वारा जो है वो एशिया और उत्तरी अमेरिका महाद्वीप अलग होते हैं? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन।
तो याद, याद रखिएगा डेविस जल संधि से क्या होता है, एशिया और उत्तरी अमेरिका जो है वो अलग होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, विश्व का सबसे ऊंचा बांध स्थित है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन, विश्व का सबसे ऊंचा बांध स्थित है, तो याद रखिएगा कि विश्व का सबसे ऊंचा बांध जो स्थित है ये है आपका ताजिकिस्तान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि उत्तराखंड का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। कई बार पूछा गया क्वेश्चन है, उत्तराखंड का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है, तो याद रखिएगा उत्तराखंड का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर आपका नंदा देवी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कंचनजंगा भारत के किस राज्य में स्थित है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन कि कंचनजंगा जो है भारत के किस राज्य में स्थित है, तो याद रखिएगा ये आपका स्थित है सिक्किम में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है कि अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर कौन सा है, तो याद रखिएगा ये आपका है गुरु शिखर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि दक्षिण भारत का सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? कई बार पूछा गया ये क्वेश्चन कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो याद रखिएगा कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी आपकी है अनाईमुंडी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि जम्मू कश्मीर से श्रीनगर का मार्ग किस दर्रे से होकर गुजरता है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन, जम्मू कश्मीर से श्रीनगर का मार्ग किस दर्रे से होकर गुजरता है, तो याद रखिएगा ये गुजरता है आपका बनिहाल से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि जोजिला दर्रा जो है किस राज्य में स्थित है? जोजिला दर्रा जो है ये किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो याद रखिएगा ये आपका जम्मू एवं कश्मीर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका निम्नलिखित में कौन सी नदी हिमालय परे की नदी नहीं है? कई बार पूछा गया क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सी नदी जो है हिमालय परे की नदी नहीं है, तो याद रखिएगा झेलम जो है हिमालय परे की नदी नहीं कही जाती, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, झेलम नदी पर प्रसिद्ध नगर स्थित है। कौन सा नगर है जो झेलम नदी पर स्थित है? तो याद रखिएगा ये स्थित है श्रीनगर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में कौन सी नदी डेल्टा का निर्माण नहीं करती? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि निम्नलिखित में कौन सी नदी जो है डेल्टा का निर्माण नहीं करती, तो याद रखिएगा यह है आपकी नर्मदा नदी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि दक्षिण भारत की सबसे पवित्र नदी मानी जाती है। कई बार पूछा गया क्वेश्चन, याद रखिएगा कि दक्षिण भारत की सबसे पवित्र नदी मानी जाती है, तो ये मानी जाती है कावेरी नदी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है? कई बार ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में कौन सी नदी जो है वो भ्रंश घाटी से होकर बहती है, तो याद रखिएगा ये बहती है नर्मदा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध है, ये कौन सा बांध है बताइए? भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध है, बताइए बताइए कि भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध कौन सा है? कमेंट करते रहा करिए आप लोग। तो याद रखिएगा कि भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध जो है ये आपका है भाखड़ा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, सरदार सरोवर बांध से लाभ प्राप्त करने वाला राज्य कौन सा नहीं है? यानी कौन सा राज्य है जिसे सरदार सरोवर बांध से लाभ जो है प्राप्त नहीं होगा? कई बार पूछा गया क्वेश्चन, तो इसमें करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? कर्नाटक, ठीक है। बाकी सारा महाराष्ट्र, गुजरात और मध्य प्रदेश, इन तीनों को ही लाभ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि किस भारतीय राज्य में पवन ऊर्जा का उत्पादन सर्वाधिक होता है? कई बार पूछा गया क्वेश्चन कि किस भारतीय राज्य में पवन ऊर्जा का उत्पादन सर्वाधिक होता है? तो याद रखिएगा ये होता है तमिलनाडु के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि पेरियर बांध किस भारतीय राज्य में स्थित है? पेरियर बांध किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो याद रखिएगा केरल में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि किस भारतीय राज्य में सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन कि किस भारतीय राज्य में सर्वाधिक जो है राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका होगा मध्य प्रदेश, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि जो चिनार के वृक्ष किस भारतीय राज्य में पाए जाते हैं? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन, चिनार के वृक्ष किस भारतीय राज्य में पाए जाते हैं? तो याद रखिएगा जम्मू एवं कश्मीर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि लोकटक क्या है बताइए? जो है लोकटक क्या है? तो लगभग लोगों को पता ही होगा, ये एक झील है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि हैदराबाद में स्थित प्रसिद्ध झील कौन सी है? कई बार पूछा गया क्वेश्चन है कि हैदराबाद में स्थित प्रसिद्ध झील का नाम क्या है? तो याद रखिएगा इसका नाम है आपका हुसैन सागर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि किस भारतीय राज्य में सूर्य सबसे पहले निकलता है? कई बार पूछा गया क्वेश्चन ये भी है कि किस भारतीय राज्य में सूर्य जो है सबसे पहले निकलता है? तो ये आपका है सिक्किम, ठीक है, सॉरी अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि बांग्लादेश में सर्वाधिक सीमा बनाने वाला भारतीय राज्य कौन सा है? यानी बांग्लादेश के साथ सर्वाधिक सीमा कौन सा भारतीय राज्य बनाता है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर आपका है त्रिपुरा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो ये आपका है शुक्र, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि राजस्थान में खेतड़ी जो स्थान है क्यों प्रसिद्ध है? कई बार पूछा गया अभी क्वेश्चन है कि राजस्थान में खेतड़ी जो स्थान है वो क्यों प्रसिद्ध है? तो याद रखिएगा ये तांबे के उत्पादन के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि 2011 के जनगणना के अनुसार कौन सा भारतीय राज्य सबसे शिक्षित है? जनगणना भी आप लोग पढ़ लीजिएगा, पूछी जा सकती है, ठीक है, कि 2011 के जनगणना के अनुसार कौन सा भारतीय राज्य सबसे ज़्यादा शिक्षित है? तो ये आपका है केरल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि 2011 की जनगणना के अनुसार किस भारतीय राज्य में महिलाओं का जो प्रतिशत पुरुष की तुलना में सबसे कम था? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हरियाणा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि बांदीपुर नेशनल पार्क स्थित है? तो याद रखिएगा ये आपका स्थित है कर्नाटक में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका पृथ्वी पर ऊर्जा का प्रमुख स्रोत कौन सा है? पृथ्वी पर ऊर्जा का प्रमुख स्रोत कौन है? तो याद रखिएगा ये आपका है सूर्य, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि माउंट आबू किस भारतीय राज्य में स्थित है?
तो याद रखिएगा ये आपका स्थित है राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में किस भारतीय राज्य में कर्क रेखा नहीं गुजरती? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन कि किस भारतीय राज्य से जो है कर्क रेखा नहीं गुजरती? तो याद रखिएगा असम से जो है नहीं गुजरती, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि किस भारतीय शहर में सर्वाधिक घनी आबादी पाई जाती है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन कि किस भारतीय शहर में सर्वाधिक घनी आबादी पाई जाती है? तो याद रखिएगा ये पाई जाती है दिल्ली में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि असम का काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान उद्यान जो प्रसिद्ध है किस लिए प्रसिद्ध है? तो याद रखिएगा असम का काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है एक सींग वाले गैंडे के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत में किस नदी का विस्तृत मैदान सबसे बड़ा है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन कि भारत में किस नदी का जो है विस्तृत स्थान जो मैदान है वो सबसे बड़ा है? तो याद रखिएगा ये आपका है गंगा का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत में सूती वस्त्र का प्रमुख केंद्र कौन है? भारत में सूती वस्त्र का प्रमुख केंद्र कौन है? तो याद रखिएगा ये आपका है मुंबई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि शेषनाग झील किस भारतीय राज्य में स्थित है? कई बार पूछा गया क्वेश्चन कि शेषनाग झील किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो ये आपकी स्थित है जम्मू एवं कश्मीर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले से किस नदी का उद्गम है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन कई बार पूछा गया। छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले से किस नदी का उद्गम है? तो यह है महानदी का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि लक्षद्वीप कहाँ स्थित है? तो याद रखिएगा ये स्थित है आपका अरब सागर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका भारत की पश्चिम सीमा पर कौन सा देश स्थित है? कई बार पूछा गया क्वेश्चन, भारत की पश्चिम सीमा पर कौन सा देश स्थित है? तो याद रखिएगा ये स्थित है पाकिस्तान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि मन्नार की खाड़ी अलग जो है भारत को करती है, किसके साथ करती है बताइए? मन्नार की खाड़ी जो है भारत को किसके साथ अलग करती है? तो याद रखिएगा मन्नार की जो खाड़ी है भारत को श्रीलंका से अलग करती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत के अरब सागर में कुल कितने द्वीप स्थित हैं? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन कई बार पूछा गया। भारत के अरब सागर में कुल कितने द्वीप स्थित हैं? तो याद रखिएगा 25 द्वीप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि भारत का पूर्वी बिंदु क्या है? किबिथू स्थित है, ये कहाँ पर स्थित है? तो याद रखिएगा ये स्थित है आपका अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि किस पर भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश जो है स्थित है, यानी कौन सा द्वीप है जिसपे भारत का सबसे बड़ा जो केंद्र शासित प्रदेश स्थित है, ठीक है। तो याद रखिएगा अंडमान एवं निकोबार द्वीप पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कि भारत का समुद्री निकटतम पड़ोसी देश कौन है, यानी समुद्र से सबसे पड़ोसी जो देश है वो कौन सा है, ये पूछा जा रहा है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर आपका होगा श्रीलंका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कौन सा भारतीय राज्य चीन के साथ सीमा नहीं बनाता? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन, कौन सा भारतीय राज्य जो है चीन के साथ सीमा नहीं बनाता? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा त्रिपुरा, ठीक है। त्रिपुरा जो है चीन के साथ सीमा नहीं बनाता। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रह्मपुत्र नदी का समापन होता है कहाँ पर होता है? तो देखिए इसका समापन होता है बंगाल की खाड़ी में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कीकर वनस्पतियाँ पाई जाती हैं, तो ये कहाँ पाई जाती हैं ये वनस्पतियाँ?
तो याद रखिएगा ये कैसे पौधे हैं, मरुस्थलीय पौधे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि मरुस्थलीय मृदा उपयुक्त होती है किसके लिए? तो याद रखिएगा ज्वार के लिए जो मरुस्थलीय मृदा सबसे ज़्यादा उपयुक्त होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, भारत में प्राकृतिक गैस का उत्पादन सर्वाधिक करता है, कौन करता है भारत में प्राकृतिक गैस का सर्वाधिक उत्पादन? तो देखिए ये करता है गुजरात, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि किस भारतीय राज्य में यूरेनियम सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन, किस भारतीय राज्य में यूरेनियम सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो याद रखिएगा झारखंड में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि कॉफ़ी की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मृदा कौन सी है? तो याद रखिएगा कि कॉफ़ी की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मृदा है आपकी लेटराइट मृदा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा स्थित है, तो ये कहाँ स्थित बताइए? तो देखिए ये स्थित है आपका दिल्ली के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि पीली क्रांति का संबंध किससे है? पीली क्रांति का संबंध है आपकी तिलहन उत्पादन से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि माता टीला बांध परियोजना स्थित है। कई बार पूछा गया क्वेश्चन है ये कि माता टीला बांध परियोजना स्थित है, तो याद रखिएगा यह स्थित है आपका उत्तर प्रदेश में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कोलकाता किस नदी पर स्थित है? तो ये स्थित है आपका हुगली नदी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि पारादीप बंदरगाह स्थित है, पारादीप बंदरगाह स्थित है, तो याद रखिएगा ये स्थित है आपका उड़ीसा में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि बेगमपेट अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा स्थित है, बेगमपेट अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा स्थित है, तो याद रखिएगा ये आपका स्थित है हैदराबाद में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि मानस राष्ट्रीय उद्यान स्थित है, मानस राष्ट्रीय उद्यान स्थित है, तो याद रखिएगा ये आपका सॉरी ये आपका स्थित है आपका असम में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि गैंडा परियोजना शुरू की गई थी, यानी गैंडा परियोजना कब स्टार्ट की गई थी? याद रखिएगा 1987 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि मैग्नीज उत्पादन में प्रथम स्थान रखता है कौन? मैग्नीज उत्पादन में जो प्रथम स्थान रखता है, तो याद रखिएगा ये रखता है चीन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि दाचीग्राम राष्ट्रीय उद्यान स्थित है, तो ये आपका स्थित है जम्मू एवं कश्मीर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेपाल से कौन सा भारतीय राज्य सीमा नहीं बनाता? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन। नेपाल से कौन सा भारतीय राज्य सीमा नहीं बनाता? तो वो आपका है हरियाणा, ठीक है। थोड़ा तेज़ चल रहा हूँ मैं, लेकिन थोड़ा सी समझ सकता हूँ मैं, लेकिन वीडियो बहुत लेंदी हो जाती है इसलिए मैं थोड़ा तेज़ी चल रहा हूँ, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अफगानिस्तान के साथ सीमा बनाता है, तो कौन बनाता है अफगानिस्तान के साथ सीमा भारतीय राज्य जो है, तो ये बनाता है जम्मू एवं कश्मीर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि हीरे की खानें किस भारतीय राज्य में पाई जाती हैं? तो याद रखिएगा ये पाई जाती है मध्य प्रदेश के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि तिलहन के उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है? तो याद रखिएगा तिलहन में जो है अग्रणी राज्य है आपका राजस्थान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत में खाद्यान्न किस राज्य में सर्वाधिक होता है? तो अगर खाद्यान्न की बात की जाए तो याद रखिएगा कि यह हमेशा कहाँ होता है, उत्तर प्रदेश के अंदर बहुत ज़्यादा खाद्यान्न होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कि भारत में सर्वाधिक उपयोग की जाने वाली जो फसल होगी, ठीक है, क्या है भारत में सर्वाधिक उपयोग की जाने वाली जो फसल है वो कौन सी है?
तो याद रखिएगा सबसे ज़्यादा यूज़ होता है चावल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि दुधवा राष्ट्रीय उद्यान किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो देखिए ये स्थित है आपका उत्तर प्रदेश में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन का भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन, सॉरी भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, ठीक है। आपके ऑप्शंस में Jim Corbett national park, Manas राष्ट्रीय उद्यान और कान्हा राष्ट्रीय उद्यान। देखिए ऑप्शंस के हिसाब से आंसर दिया करिए। आप हो सकता है कि भारत का जो राष्ट्रीय उद्यान कोई और बड़ा हो, लेकिन आप फिर बोलेंगे सर ये नहीं, लेकिन अगर ऑप्शंस आपको दिए हैं तो आपको ऑप्शंस के अनुसार ही जो है आंसर देना पड़ता है और इन तीनों में कौन सबसे बड़ा ये बताना है, ठीक है। तो भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है आपको आंसर करके बताना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि ब्रह्म, गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा में कौन से वन पाए जाते हैं? तो याद रखिएगा गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा में मैंग्रोव वनस्पतियाँ पाई जाती हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आ, किस भारतीय नदी को जैविक मरुस्थल कहते हैं? तो याद रखिएगा दामोदर को कहते हैं जैविक मरुस्थल। तो ये थे आपके टॉप हंड्रेड क्वेश्चन ज्योग्राफी के, जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी यूज़फुल होंगे। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और शेयर तो बिल्कुल करिए, ठीक है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगा। Thank you.